नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। DSSSB के द्वारा एक नया नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है और ये उन बच्चों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहने वाली है जो जिन बच्चों ने प्लस टू पास की हुई है, क्योंकि जो नोटिफिकेशन निकाला गया है उसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो प्लस टू पास वाला बच्चा भी उसके अंदर फॉर्म फिलअप कर सकता है। तो प्लस टू पास वाले बच्चों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिटेल जानने वाले हैं जो DSSSB के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया है। टोटल इसके अंदर तेईस सौ चौवन पोस्ट निकाली गई है। काफ़ी नंबर ऑफ वैकेंसी हैं जो काफ़ी बड़ी हैं, तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिटेल जान लेंगे कि किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसी आई है और कौन-कौन सी पोस्ट आई है, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज कितनी नंबर वैकेंसी है, इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, एज कितनी मांगी गई है, सब कुछ हम इस वीडियो के अंदर कंप्लीट से जान लेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें। यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बताया जाता है। तो आइए देख लेते हैं DSSSB के द्वारा जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। तो ये यहाँ से देख लीजिएगा आप, बाईस बारह दो हज़ार तेईस का है ये। और इसके जो ये देख लीजिएगा पोस्ट कोड आठ सौ दो स्लैश दो हज़ार तेईस है। और हम आगे आ जाते हैं, जो इसके ऑनलाइन फॉर्म है वो देख लेते हैं कब से स्टार्ट हो रहे हैं। ऑनलाइन फॉर्म है जो वो नौ जनवरी दो हज़ार चौबीस से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और जो लास्ट डेट है वो सात फरवरी रखी गई है। समय से आप अपनी फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, एक, एक या दो दिन में अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा और इसकी तैयारी में लग जाइएगा, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसी आई है, काफ़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है प्लस टू पास वालों बच्चों के लिए। DSSSB के द्वारा ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। कौन कौन सी पोस्ट निकाली गई है आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, Delhi subordinate service DSSSB invites online application eligible candidate for recruitment for post. कौन कौन सी पोस्ट है देख लीजिएगा। Lower divisional clerk L L D C की पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, Stenographer ग्रेड सेकंड की पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट की पोस्ट है। ये इतनी सारी पोस्ट निकाली गई है और इन सभी को मिलाकर तेईस सौ चौवन पदों पर ये भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया है। आइए हम डिटेल से जान लेते हैं आगे क्या कुछ इस नोटिफिकेशन में बताया गया है। सारी डिटेल्स हम बारी-बारी से जानने वाले हैं। किस पोस्ट की कितनी वैकेंसी आई है वो हम जान लेते हैं। आइए तो यहाँ पे देख लीजिएगा, lower divisional clerk, junior assistant stenographer grade three, junior stenographer Hindi and English, lower divisional clerk cum typist. और इनकी जो वैकेंसी आई है देख लेते हैं, पोस्ट कोड देख लीजिएगा आठ सौ दो स्लैश तेईस की ये वैकेंसी है। ग्रेड फोर जूनियर असिस्टेंट की जो वैकेंसी है वो पे लेवल टू है और जो you are general की वैकेंसी है इसके अंदर सात सौ अट्ठासी पोस्ट आई है और जो टोटल वैकेंसी आई है वो सोलह सौ बहत्तर इसके अंदर वैकेंसी आई है। Stenographer की बात करें तो Stenographer पे लेवल फोर है इसका और जो जर्नल की कैटेगरी की बात करें तो सत्तावन पोस्ट जर्नल की है और टोटल वैकेंसी की बात करें तो वन फोर्टी थ्री इसके अंदर टोटल वैकेंसी निकाली गई है। एलडीसी की बात करें तो पे लेवल इसका टू रहने वाला है, जर्नल की वैकेंसी एक सौ सात है इसके अंदर और जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो टू फिफ्टी सिक्स इसके अंदर टोटल वैकेंसी निकाली गई है। जूनियर Stenographer की बात करें तो पे लेवल इसका फोर रहने वाला है और जो जर्नल की बात करें तो टेन वैकेंसी है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इसके अंदर ट्वेंटी निकाली गई है। जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो पे लेवल इसका टू रहने वाला है और जनरल की इसके अंदर फोर्टीन वैकेंसी है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो फोर्टीन, फोर्टी वैकेंसी इसके अंदर टोटल निकाली गई है। अब Stenographer की बात कर लेते हैं। Stenographer की जो बात करें पे लेवल फोर है और जनरल की पोस्ट इसके अंदर सिक्स है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इसके अंदर फोर्टीन निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं जूनियर असिस्टेंट की, तो पे लेवल टू रहने वाला है और जो जनरल की पोस्ट है इसके अंदर फोर्टीन है और जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो थर्टी टोटल इसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है। तो ये पोस्ट वाइज हमने वैकेंसी डिस्कस कर ली कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी किस पोस्ट के अंदर आई है। आगे हम देख लेते हैं, आगे भी हैं कुछ पोस्ट, आइए देख लेते हैं इनको भी। जूनियर Stenographer इंग्लिश की बात करें तो पे लेवल फोर है इसका और जनरल की दो वैकेंसी है और टोटल इसके अंदर दो ही वैकेंसी आई है। जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो पे लेवल टू रहने वाला है और जनरल की इसके अंदर सोलह वैकेंसी है और टोटल इसके अंदर ट्वेंटी एट वैकेंसी निकाली गई है। Stenographer ग्रेड थ्री की बात करें तो पे लेवल फोर है इसका और जनरल की फोर वैकेंसी है, टोटल इसके अंदर फाइव वैकेंसी निकाली गई है। एलडीसी की बात करें तो पे लेवल टू है इसका और जनरल की फोर वैकेंसी है और टोटल की बात करें तो ट्वेंटी एट वैकेंसी इसके अंदर निकाली गई है। जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो पे लेवल टू है और जनरल की इसके अंदर सिक्स पोस्ट निकाली गई है, टोटल इसकी टेन पोस्ट निकाली गई है। यहाँ पे देख लीजिएगा टेन पोस्ट निकाली गई है। जूनियर Stenographer हिंदी की बात करें तो पे लेवल फोर है और जनरल की दो वैकेंसी है, टोटल भी इसके अंदर दो ही वैकेंसी निकाली गई है। उसके बाद असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट की बात कर लें तो पे लेवल टू है और जनरल की इसके अंदर फोर्टी फोर वैकेंसी निकाली गई है और टोटल इसके अंदर वन हंड्रेड फोर वैकेंसी निकाली गई है। और ग्रैंड टोटल की बात करें तो ग्रैंड टोटल की बात करें तेईस सौ चौवन पदों पर ये भर्ती का notification निकाला गया है। यहाँ पे ये देख लीजिएगा तेईस सौ चौवन टोटल भर्ती का notification निकाला गया है DSSSB के द्वारा। स्पेशली प्लस टू पास बच्चों के लिए notification है। Education qualification separate separate wise दी गई है, हर पोस्ट की अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी गई है, मतलब सभी की सेम रहने वाली है, बट वो कॉलम बड़ा बड़ा था इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इंक्लूड नहीं किया। वैसे मैं आपको बता देता हूँ, इस इन सभी पोस्ट के लिए आपके पास प्लस टू पास होनी चाहिए, प्लस टू पास होनी चाहिए, प्लस आपको टाइपिंग आनी चाहिए। अगर आपको typing plus plus two pass है तो आप इस फॉर्म को डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल से notification मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, वहां से आप डिटेल से पोस्ट वाइज भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रीड कर पाएंगे। बट इतना जान लीजिए, अगर आप प्लस टू पास हैं और आपको टाइपिंग आती है हिंदी और इंग्लिश दोनों की, तो आप इस फॉर्म को एलिजिबल हैं, आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। आगे हम देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया है। ये यहाँ पे देख लीजिएगा, थोड़े से मेन मेन चीज़ बताई गई है। आइए देख लेते हैं। Candidate must apply online through website DSSSB। तो आपको ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म करना है इसका। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है DSSSB। The closing date for submission online application up to सात फरवरी 2024। तो लास्ट डेट सात फरवरी है, उससे पहले आपको अपना फॉर्म फिलअप कर देना है, यहाँ पे ये बता दिया गया है। और हम देख लेते हैं DSSSB will conduct examination for making recruitment againstment against the vacancy notified above the date of conduct examination will intimated. ये कुछ खास बात नहीं है, बेसिक सी चीज़ है, हम आगे आ जाते हैं। इंपॉर्टेंट नोट देख लेते हैं क्या कहा गया है। इंपॉर्टेंट नोट में कहा गया है only online application will be accepted. तो ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपका एक्सेप्टेड किया जाएगा, अगर अदरवाइज आप ऑफलाइन या फिर बाय पोस्ट से कुछ भी भेजेंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये यहाँ पे बेसिक सी चीज़ यहाँ पे बताई गई है। आगे देख लेते हैं एप्लीकेशन ऑफ फीस की बात कर लेते हैं, तो कितना आपसे चार्ज किया जाएगा, तो हंड्रेड रुपये आपसे ये चार्ज किए जाएंगे। देख लीजिएगा यहाँ पे women candidate and candidate belongs to schedule caste, schedule tribes, P P W B D, ex serviceman category are exempt from paying application fees. तो ये यहाँ पे देख लीजिएगा आप अपनी कैटेगरी वाइज हंड्रेड रुपये आपसे चार्ज किए जाएंगे। आगे हम आ जाएंगे एग्जामिनेशन स्कीम की बात कर लेते हैं, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण रहने वाला है, एग्जाम पैटर्न ही सभी जानना चाहते हैं। तो DSSSB conduct one tier examination, tier first, तो इसके अंदर टायर फर्स्ट ही एग्ज़ाम मतलब सिंगल एग्ज़ाम होने वाला है, उसके बाद सीधा टाइपिंग की करवाई जाएगी। Tier general for the post of lower division clerk, junior assistant stenographer grade second, junior stenographer Hindi English, lower divisional clerk cum typist, junior stenographer, stenographer assistant. तो इन सभी पोस्ट के लिए टायर वन कंडक्ट करवाया जाएगा। और हम देख लेते हैं टायर वन में क्या कुछ इनका सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे tier one general post code आठ सौ दो स्लैश तेईस, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। टोटल 200 क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में आने वाले हैं और 200 MCQ आपसे पूछे जाएंगे और 200 ही मार्क्स के रहने वाले हैं, मतलब एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहने वाला है और जो ग्रैंड टोटल होगा वो 200 का ही होगा। आइए सब्जेक्ट डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से आपसे सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। तो ये देख लीजिएगा, जनरल अवेयरनेस आपसे पूछी जाएगी, जी के जी एस आपसे पूछी जाएगी जो कि 35 मार्क्स की आपसे पूछी जाएगी। रीजनिंग की बात करें तो 35 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी मैथ की पूछ मैथ की बात करें तो 35 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। हिंदी लैंग्वेज की बात करें तो 35 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और टेस्ट ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो ये भी आपसे 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और basic familiar with computer internet and social media office, तो कंप्यूटर सब्जेक्ट से भी आपसे अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। 25 क्वेश्चन आपसे कंप्यूटर के बारे में पूछे जाएंगे। तो कंप्यूटर की बेसिक जानकारी होनी आपको बेहद ज़रूरी है। कंप्यूटर सब्जेक्ट भी आप अभी से पढ़ने लग जाइएगा। अगर कंप्यूटर सब्जेक्ट आपको नहीं आता है, मतलब जीरो से है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप कंप्यूटर सब्जेक्ट पढ़ने लग जाइए क्योंकि 25 क्वेश्चन इसके अंदर पूछे जा रहे हैं। टोटल 200 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर रहने वाला है। ये हमने एग्जाम पैटर्न बात कर ली है, आगे हम देख लेते हैं। ये देख लीजिएगा, थोड़ी सी बेसिक इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दी गई है, आइए इसको रीड कर लेते हैं। The question question or examination will be bilingual Hindi और इंग्लिश। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपका पेपर uh, आने वाला है। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में आपका पेपर आएगा। DSSSB reserve the right to change armed examination scheme so required any time before examination. तो ये थोड़ी सी बेसिक सी चीज़ें हैं, DSSSB के पास राइट है कुछ भी चेंज करने का, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद देख लेते हैं, there is no provision revaluation check of answer sheet. तो इसमें कोई रिवोल्यूशन या फिर रीचेकिंग का वो नहीं है कि भाई जैसे काफ़ी एग्जाम्स में होते हैं कि भाई रीचेकिंग के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है इसके अंदर। तो ये बेसिक सी जानकारी यहाँ पे दी गई थी। आइए देख लेते हैं, ये देख लीजिएगा, negative marking will be applicable applicable. तो नेगेटिव मार्किंग भी इसके अंदर रखी गई है and deduction of zero point two five, तो वन फोर्थ इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। Will be made for each wrong multiple choice question, one fourth negative marking रखी गई। आगे skill test endurance test will be taken and per recruitment of job. तो वही है, रिटन एग्जाम के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट जो भी जिस जॉब के लिए मैंडेटरी होगा वो वहाँ से कंडक्ट करवाया जाएगा। यहाँ पे ये इन्होंने इनके द्वारा बताया गया है। आगे देख लेते हैं अगर कुछ दिया है। पोस्ट प्रेफरेंस की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में बताया गया है। The examination will be held of the post LDC, ये देख लेना सारी पोस्ट बताई गई है। For various department and local autonomous body government NCT Delhi, detail preference for candidate post respect determinants bodies government of NCT of Delhi be taken time to online calling uh, endorsers in case candidate does not exercise in his preference then he case his selection the allotment of department will be made by the board. तो ये यहाँ पे थोड़ा सा बताया गया है कि जो Post preference का आपको मेथड दिया जाएगा, मतलब जो पोस्ट प्रेफरेंस का आपको ऑप्शन दिया जाएगा, अगर वहाँ पे बच्चा कोई गलती से नहीं पोस्ट प्रेफरेंस कर पाता है तो फिर DSSSB अपने अपने आप से उस बच्चे को अगर उसका सिलेक्शन हो जाता है तो अपने हिसाब से उसको जॉब प्रेफरेंस मतलब करेगी या अब उस हिसाब से उसको DSSSB डिसाइड करेगी। मतलब कहने का मतलब ये है, तो जो जो जॉब प्रेफरेंस है वो आप अपना बड़ा ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो आराम से भरिएगा अपना जॉब प्रेफरेंस। ये यहाँ पे थोड़ा सा बताया गया है। तो ये जानकारी थी। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो वैसे ही दिया जाने वाला है जैसे सभी एग्जाम्स में दिया जाता है। एस सी एस टी को पाँच साल मिलने वाला है, ओ बी सी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन, पी डब्ल्यू डी को दस साल का, P W D S C S T को पंद्रह साल का और P W D O B C को तेरह साल का जो ये जो एज रिलैक्सेशन है वो दिया जाएगा। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन की भी हमने बात कर ली आगे। तो ये बेसिक सी जानकारी थी जो DSSSB के द्वारा निकाला गया है notification. DSSSB के द्वारा जो notification निकाला गया है 2024 का, स्पेशली प्लस टू पास बच्चों के लिए था ये notification. तेईस सौ चौवन इसके अंदर पोस्ट हैं, तो आप जल्दी से फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा और इसकी तैयारी में लग जाइएगा। बहुत अच्छी वैकेंसी है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है प्लस टू पास बच्चों के लिए। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अगर आप चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा इन फ्यूचर आपके लिए, ताकि आपको टाइम टू टाइम लेटेस्ट जानकारी समय पर रह, मिलती रहे। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि सारी अपडेट, लेटेस्ट अपडेट वहीं पर बताई जाती है। यूट्यूब कई बार notification भेजने में देरी कर देता है या फिर notification भेज नहीं पाता, तो उस, उस केस में टेलीग्राम एट ए टाइम आपको notification भेज देगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।